आपको अपने टाइप की स्कीन की फेस पैक मिल ही जाएगी दोस्तो एक वीडियो में साड़े स्कीन टाइप का फेस पैक बताना संभब नहीं है आज का फेस पैक ड्राइ स्कीन वालों के लिए है जैसा कि यह स्कीन ड्राइ होती है क्यूकि इसमें मॉस्टराइजर की कमी होती है ऐसी स्कीन वालों को स्कीन केर में ऐसे प्रोड़क य्जीज़ करने चाहिए जिसमें मॉस्चराइज़िंग प्रॉपर्टीस हो आज मैं आपको ऐसा फेस पैक बताने वाली हूँ जो आपकी स्कीन को मोस्टराइज तो कड़ेगा ही साथ में आपकी स्कीन को कूलिंग इफेक्ट भी देगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं मेख से ओर कि आप मेरे चनल को सस्क्राइब कर लें और उसके पास में जो बेल बटन है उसे भी पक्का हिट करें मेरे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना बिल्कुल न भूले फास्ट पैक बनाने के लिए आपको जर्रत होगी एक टमाटर की जिसको आपको कद्दू कस करके इसका पल्प निकालना है अब इसमें आपको एड़ करना है एक चमश हनी टमाटर में होती है ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज जो आपकी ड्रास्किन को रिपेर करके उसे लाइटन अप बनाने में हेल्प करती है और हनी में होता है मॉस्चराजिजिंग एजिन्ट जो आपकी स्कीन को डिपली मॉस्चराईज करेगा इन दोनों ही ingredient को आपको अच्छे से mix करना है और पूरे face पे लगा कर 20 मिनट के लिए छोड़ देना है इसके बाद आप गुनगुने पानी से अपना मूँ धो दे दूसरा pack पनाने के लिए आपको जोरत होगी थोड़ा सा rice फ्लाड़की इसमें आप एड़ करेंगे orange pulp इसमें आपको एड़ करना है थोड़ा सा honey चावल के आटर में होती है bleaching property जो आपके dairy skin cells को remove करेगा orange pulp में होता है vitamin C जो skin cell को repair करके उसको निखारता है अब इन तीनों की ingredient को आप अच्छे से मिला ले उसके बाद 20 मिनट अपने चेहरे पे रखें सूप जाने के बाद scrub करते हुए हलके हाथों से इससे छुड़ाएं उसके बाद आप साधे पानी से मूद हो सकते हैं आपने नोटिस किया होगा कि इन दोनों पैक में मैंने हनी यूज किया है क्योंकि जब बाद dry skin की हो तो हनी से बहतर कुछ नहीं है आप रूज सिर्फ हनी भी फेस पे लगा सकते हैं इससे भी आपकी skin की dryness कम हो जाएगी I hope आपको यह वाला वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चनल को सस्क्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें